यू, what's up guys, कैसे आप सो भी लोग, welcome back to another gameplay video, तो guys, आज हम लोग दुबारा से कहलने जा रहे हैं GDF5, तो जैसे कि आप सो भी लोग को याद होगा कि last episode में हम लोग उन्हें इपने शूरू में बहुत सारी Ferrari cars लाकर खड़ी करी थी, ताकि वो विक्के और उसे में और भी बहु का honor बनना है, अब ये बात आप लोग को अच्छे से मालुम है, कि आगर diamond casino का honor कोई और नहीं, अपना सबसे बड़ा दुश्मन डगण boss है, जो कि उस casino को बिल्कुल भी बेचना नहीं चाहता है, क्योंकि ये बात उसको अच्छे से मालुम है, कि अगर इस casino का मालिक कोई और बन जाता है, तो वो बहुत जदा अमीर हो जाएगा, और उस पर बहुत पैसा आजाएगा, और पैसा आजाएगा, तो CDC बात है, बहुत पावर भी आजाएगी, तो इसलिए पने दोस्ते प्लान बनाए कि काम करते हैं, के पास casino को खरीदने चलते है, बेचेगा तो ठीक है, Otherwise, Dragon Boss को उड़ा देंगे, बट अपना प्लान वहाँ पर फेल हो गया, क्योंकि वो दोनों दोस्त निकलें, और आपसमें उनकी दोस्ते होगी, casino सीनो का सीनी गतम हो गया, और फिर, अब क्या ही बोले, मैं यहाँ पर पिछली 2-3 दिन से छुपके रह रहा हूं, क्योंकि आप लोग मारे जाते, बाकि यार अभी जल्दी से अंदर चलते हैं, और सबसे बड़ी बात, वो जो रिच मैन है, उसने अभी दुबारा से मुझे मिलने के लिए बुला है, वैसे कसम से पैसा इतना जादा है, क्या ही करे, उसके लिए काम करना ही पड़ता है, उसने इतनी सारी पहले बाकि यहां पर रहते हैं, यहां पर रहते हैं, यहां पर रहते हैं, पूरा एक हफता हो चुका है, यहां पर रुकने के लिए मुझे लेस्टर ने भी बोला था, क्योंकि उसने का था भी, city आओगे तो विल्कुल भी safe नहीं है, वो सकता है, डगगन बोस ने अपने बंदे हमारे पीछे लगा रखे हो, इसलिए हम लोग चुपके रह रहे थे, बाकि एक बहुत तगडी गाडी भिजवाई है, लेस्टर ने मेरे लिए मैं आप लोग को दिखाता हूं, भाई क्या ही amazing car है, let's go, अब यहां चला के भी दिखाने वाला हूं, फिलाल अभी से आ इंदर वाले रूम में है, बाक्स उठाके वापस से चलते हैं सीधा rich man के पास, और देखते हैं आकिरकार वो क्यूं हमें अपने वाँ बुलाना चाहता है, all right, तो अभी फिलाल मैंने अपना सारा का सारा सारा समान पैक करके अपने बैग में डाल दिया है, फिलाल अभी जल सेंटोस में हमारे पास बहुत कुछ है, okay, तो यह मैंने स्टार्ट कर दी, कार, कितने जाता बढ़िया तरीकिसे, इसकी headlight स्टार्ट हो रही है, यह देखना, अभी यहाँ पर चो headlight है, जैसी मैं गाड़ी उन करूँगा, उसका जो shutter है वो नीचे जा रहा है, ओ वाई, मज इसी theme की है, मतलब यह कोई पुरानी गाड़ी नहीं है, इसका design ही कुछ इस type का है, जैसे देखने में लगे कोई बहुत पुरानी गाड़ी है, वैसे यार जो भी कहो, पता नहीं, इस कार में कैसी अजीब-जीब सी चीजे लगी भी है, शाद से इसका nitro booster होगा, या फिर हमें आरे पीछे के कलको पुलस वगरा पढ़ जाओ और हमें escape करना हो, तो यह गाड़ी काम आ जाए, फिलाल यह कार जो बहुत ज़्यादा मजबूत है, तो मैं छूटी मूटी जगाओं को यूँ ही तोड़के निकल सकता हूँ, इस गाड़ी को कोई ज़्यादा फरक नही पढ़ने वाला, लेट्स को, अभी जल्दी से इस गाड़ी को भगाता हूँ, मैं फुल स्पीड में, और सीधा रिच मैन के पास चलते हैं, क्योंकि उसने मुझे मिलने के लिए बुलाया है, अपने पास वो भी पलीटो में, पता नहीं उसे कौन सी मीटिंग करनी है, अब लगन वोस उसका दोस्ता, तो मेरे साब से वो जो कसीनो है, अब तक तो उसका हो गया होगा, मतलब सीध इसी बात है, वो बहुत अच्छे दोस्त निकले बात में बच्चन, बच्पन के, अब पता है यार, वो मुझे क्यों मिलने के लिए बिला रहा है, हो सकता है, और भी खाली पीली की लडाई होगी न, तो गडबर उचे की उतीरी भाई, यहाँ पर एक वाइट माउंटीन लाहन जा रहा है, हाँ वैसे रास्ता सही है, बस सोड़ा कच्चा रास्ता है, शॉटकट है, जल्दी पहुँच जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात निया, लेक्स को, और मानना पड़ेगा वाई, इस गाड़ी को भी हर जगा पर एकदम बड़िया तरीके से चल रही है, नॉर्मल रोट पे तो देखो सही चली रही है, बाकी क्या होता है न, इन सब डिर्टी रोट पे गाड़ी बहुत जादा स्लाइड होती है, लेकिन वाई, इसकी ग्रिप यहां भी मस्त बनी भी है, अब पता नहीं हो, इस गाड़ी का टायर्स की बात है, यहां फिर जो भी है, फिलाल भगाते हैं अभी इसको, ओल्राइट गाइस, तो भी फिलाल में अपनी गाड़ी लेके पहुचने वाला हूं सीधा, डिग्निटी विलेच, क्योंकि अपने द सारी गाड़ी लगा रखे हैं, फिलाल उसको इतने बड़े लॉस सैंटोस में, क्योंकि यही कबाड़ गाओं मिला था मिलने के लिए, पता नहीं आखिरकार वो कहां पर है, सारी की सारी गाड़ी यहां सामने कड़ी है, ओ वीट, वो नीचे हमारा वेट कर रहा है, वाव, लेट्स को, फड़ा फट से अपनी घाड़ी को यहां पर सही से पाक करते हैं, क्योंकि मुझे इपनी घाड़ी बिलकुल भी गंदी नहीं करने, यह काफी ज़्यादा महेंगी कार है, देखने में गंदी है, बठान नहीं महेंगी है, फिलाल भी जल्दी से में नीचे जलता बाई, क्या ही कबार जगा पे आके खड़ा हुआ है, एक बार को सामने वाले वेराउस में भी चले जाता हूँ, ज़्यादा बड़ी रहता, बाकि हाँ, अभी मैं चलके इससे बात करता हूँ, यह डामन कसीनों का ओनर बन गया है, तो शायद से कुछ ना कुछ हमें अब द डिस्ट्रोई कर दो, अब वो इसलिए, क्योंकि डगन बॉस इसका दोस्त होने के बावजूद इसको डामन कसीनों नहीं देना चाहता है, और इसका कहना यह है, कि अगर वो मेरा नहीं हुआ, तो वो किसी का नहीं होगा, मतलब अभी बस हमें जाके वो डामन कसीनों ब्लास करना है, और साथ ही डगन बॉस को जिंदा पकड़ के लाना है इसके पास, और इसने हमें साफ बोला है, इस काम के हम इससे जितने पैसे वांगेंगे, यह हमें उतने पैसे देने वाला है, भाई मतलब इसके पास इतना पैसा होगा भी मेरे को तो यह नहीं समझा रहा है, क् फिलाल अभी इतनी बड़ी डील सामने से मिली है, तो मैं इसे बिल्कुल कैंसल नी करने वाला क्योंकि इसमें अपने दो फायदे हैं, डामेंड कसीनो इसका हो जाता है, अमीर बनता है, उससे कोई फरक नी पड़ता, पर अगर डगगन बोस मारा जाता है, तो इससे अपना बहुत ज्यादा होने वाला है क्योंकि वैसे भी अपना दोस्त है इससे हमेशा हमें फायदा ही होगा दगगन बहुत मरता है तो अपने सारे रास्ते क्लियर हो जाएंगे फिलाल ये तो अपना यहीं पर रहने वाला है हम लोग फड़ा फट से पनी गाड़ी लेकर निकल लेते हैं बे भाई नया वाला ट्रक क्या ले आया है मेरे में ले आके ठोक दी वैसे गलती मेरे थी पागियां चोड़ो अभी फिलालना चल्दी से मैं घटिया चला रहा हूं या यह लोग आख बंद करके गाड़ी चला रह कहीं पर देखा है मतलब ट्रैवर जिंदा है उसके कहने का मतलब यह और फ्रैंक्लिन भी किसी गलत जगा पर पाया गया है फिलाल भी वहीं पर चलके लेस्टर से बात करते हैं पूरा सीगन क्या है ओके गाइस तो भी फिलाल पर अपनी गाड़ी को फुल स्पीड में भगा करते हैं अपनी गाड़ी लेकर यहां पर पहुंच चुका हूं क्योंकि अब फोड़ी देर बैटने वाला हूं बात्चित करके आराम से बाहर निकलेंगे में रिजन यह नहीं है में रिजन यह गाड़ी बहुत ज़्यादा तगड़े और मैं ही चाहता है से बीच रास्ते म मार गेना चले जाए बाकि बैग मैंने अपना कार मी रख दिया है फिलाल अभी जल्दी से दर चलते हैं और देखते हैं कि लेस्टर यहां पर है यह फर नहीं वह बहुत ही अजीब सी फील आती है जैसे पता नहीं कैसी जगह पर जा रहे हों सामने एक पोस्टर लगा हुए गेम ओवर ओके लग रहा लेस्टर किसी बहुत तगडी प्लानिंग में यह सब यहां क्या कर रहे हैं यहां पर दू-तिन लोग लेस्टर ने पता नहीं किसी काम के लिए बुलाए होंगे फिलाल यहां पर यह खड़ा हुआ है मैं चलके इससे एक बारी बात करता हूं सीन क् चुकी है और मैंने इसको पुरा का पुरा सीन बता दिया कि एक बंदा हमें बहुत सारा पैसा देने के लिए रेडी है बस हमें कुछ नी करना उसको डामन कसीनो का ओनर बनाना है मेंस डामन कसीनो उसके नाम करना है लेकिन लेस्टर कहरा यह सब तो हो जाएगा बढ़त से जो वीडियो क्लिप उसने हमें दी है ना वो कह रहा है कि पहले इसे देखो इस वीडियो क्लिप में ट्रैवर जिंदा पाया गया है अब आपको पता होगा लेश्टर ने बहुत सारे CCTV कैमरा है करें है और उन्हीं किसी कैमरा की ये एक फूटेज है और मुझे भी से प्ले करना होगा देखते हां कि इसमेशा क्या है तो अभी ना फिलाल मैंने इस वीडियो क्लिप को प्ले कर दिया है बाकी एक बार या आप लोगो अगर अराम से जूम करके देखोगे तो वो साफ साफ नजर आ रहे है कि सामने कोई और नहीं अंदर वर्ट का उक्या है और सब क्या क्या अचा juice है और मुझे कुछ लेश्टर से पता करना होगा आखिरकार सीन क्या है तो अभी मेरी लेस्टर से बूरी बात हो चुकी है और मुझे तो कुछ नहीं समझा रहा कि अभी क्या करना चाहिए, बाकि लेस्टो कह रहा है, कुछ करो ना करो, बट सबसे पहले, ट्रावर को, फ्रैंक्लिन को, और अंडर्वाटर माफिया को पकड़ना बहुत जादा जरूरी है, क्योंकि ये तीनों बहुत पावरफुल हैं और इस नाइम ये तीनों ये अंडर्वाटर माफिया के लिए काम कर रहे हैं, और खुशकता है अंडर्वाटर माफिया बहुत ज़्यादा पैसा दे रहा हो, और उन पैसो की लालज के चक्कर में, कहीं ये लेस्टो और मिर कोई आके ना मार डालें, तो इसलिए ये हमें मा पारना तो नहीं होगा बठा, इन्हें पकड के एक जगा बंद करना होगा, फ्रैंक्लीन को लेस्टो एक जगा पर कोल करके भुला रहा है, और कह रहा है कि तुम वहाँ पर जाओ, और पीछे से अटाक करके दोनों को पकड कर ले आओ, भाई वो दोनों आ रहे हैं वहाँ पर मतलब Underwater Mafia और Franklin, उन दोनों को पता नहीं के लिए पीट पाऊंगा या फर नहीं बठा जो भी है, मुझे दोनों को भ्योश करना है, और इस गाड़ी में भर के लाना है और एक जगा पर बंद कर देना है, और वहाँ से उन्हें भार नी निकलने देना, क्योंकि वो डग और ट्रावर को पकड़ना सब स्यादा इंपोर्टन है, क्योंकि अगर वो डगनवोस के साथ है, तो तो भार डगनवोस को मारना इंपॉसिबल है इस टाइम पे, ओके गाइस, तो अभी फिलाल में अपनी गाड़ी लेके सीधा उस लोकेशन पे पहुचने वाला हूं, जहा इस गाड़ी बहुत ज़्यादा मजबूत है, चाहे वो किसी सूपर कार में आये, ट्रक में आये, या फिर किसी भी हैवी विकल में आये, यह गाड़ी उसको अराम से टक कर दे सकती है, और एक खतरनाक अक्सिदेंट कर सकती है, लेकिन हमी बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेने और इस बॉम से यहाँ पर बहुत तगड़ा स्मोक निकलने वाला है, और उस स्मोक से इस पूरे की पूरी एरिया में धुआ धुआ हो जाएगा, और तुरंत मैं उन्हें ठोक के फटा फट से अपनी गाड़ी में भरूँगा, और जहाँ पर मुझे लेस्टो ने मिलने के बुला है, वहाँ पर ले जाके उनका काम तमाम कर दूँगा, फिलाल चुप चाप से यहाँ पर मैं काफी सारे बॉम लगा देता हूँ, यह बंदा देख तो मुझे रहे बट मुझे समझ नहीं आया कि इसने मुझे बॉम लगाते हुए देखा या फिर नहीं, वैसे तो ब 15 मिनिट के अंदर वो लोग यहाँ पर आ जाएंगे, और अगर वो लोग यहाँ पर खड़े होते हैं इधर या फिर उधर, तो मेरे साब से मेरे को अपनी गाडी ना सामने चुपा के खड़ी करनी चाहिए, क्योंकि अगर मैं यह गाडी उन्हें दिखाऊंगा, तो हो सकता उन्हें doubt हो जाए, क्योंकि यह गाडी देखने में बहुत जादा dangerous लगती है, मतलब साफ साफ पता चल रहा है इस गाडी के आगे कुछ तो खतरनाक machine सी लगी है, जिसमें से guns मितलब की fire हो सकता है, बड़ नहीं यह शाहत से nitro booster ही है, फिलाल अभी मैं इधर तो खड़ा हो मैं काम करता हूँ सामने वाला जो mountain है, बॉम अंदर रख लेते हैं पहले, इसके उपर खड़े होगा चलते हैं क्योंकि मुझे नहीं पता वो लो किस side से आने वाले है, ठीक है, तो यहाँ पर खड़े हो कि मैं चारो तरफ अराम से देखता हूँ कि वो कहां से आ रहे हैं, उस side से तो मैं आया हूँ, तो मुझे लगता हैं उस side से आने वाले हैं, बागे सामने वाला road भी पूरा खाली है, वेट करते हैं यहीं पर क्योंकि उन्हें घुमाफी राके आना तो यहीं पर है, फिलाल अभी मुझे यहाँ पर वेट करते करते 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और मेरे जाप से यह सही मोख है, इनको पटकने का, ओके, तो मामला फुल सेट है, फटा फट से मैं काम करता हूँ, पीछे चलके इपनी गाडी में बैठता हूँ, बठा, उससे पहले ना guys, मुझे जल्दी से जल्दी 0-1 डाइल करना होगा, otherwise वो जो बॉम है, वो भाई, अभी पटक दिया, ओ वेट, फ्रेंकली ने मुझे देख लिया था और मैंने इसके हाथ पे शूट कर दिया है, भाई वेटी मैंने कुछ बहुत जादा गलत कर दिया है, पर पर अभी पास कोई उप्शन भी है, मुझे लगता है, बहुत से लोगे ने मुझे देख होगा पर नहीं यहां पर smoke up हो ज़दा इनको ठाके अपनी गाड़ी में डालता हूं वड़ा वर्ट से सबसे पहले ओके गाइस तो अभी ना फिलाल मैंने अंडरोटर माफिया को अपनी गाड़ी के काम कर रहे हैं मतलब अंडरोटर माफिया का तो मुझे भी मालूम पढ़ गया था बड़ इस फ्रैंक्लिन के बारे में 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 बिल्कुल आइडिया नहीं था कि इसी ने अंडरोटर माफिया को हमारे घर में घुसके एसकेप कर वाया है और अभी डगन वोस के लिए काम कर रह ने इन दोनोंगों को लाने के लिए बोला है मुझे कोई आइडिया नहीं कि लेस्टर उब इनके साथ क्या करने वाला है इतना जरूर बता है कि अब इनके साथ कुछ तो बहुत गलत होने वाल है फिलाल लेस्टर भी यहां पर आ चुका है। अपनी गाड़ी में काम करता ह बाहर ही खड़े करता हूँ फ्रैंक्लिन को बाहर निकालते हैं अंदर लेकर चलते हैं वैसे यार मुझे ना फ्रैंक्लिन पर थूड़ी से देया रही है यार मतलब इतनी अच्छी कासी दोस्ती चल रही थी बट आज मुझे इस पर शूट करना पड़ गया चले बाहर निकल फड़ाफट से तो गाइस जैसा कि मैंने का था कि इनके साथ कुछ बहुत ही गलत होने वाला और एक बार यहां पर आप लोग देखो फ्रैंक्लिन को लेस्टर ने उल्टा लटका दिया है और साथ ही अंडरोटर माफिया की तो बहुत ही गलत वाली कुटाई चल रही है वह लाती मैं इसको भी मारने वाला हूं कि यसी की तैसी भाई साथ घर से निकला कैसे भार अभी इनको चोड़ो भी अभी लेस्टर ने मुझे बोला है कि मुझे भी फड़ा फट से ट्रावर को भी पकड़ने के लिए जाना है क्योंकि जब तक ट्रावर उनके पास है तब तक आवाजे आ रहे हैं चिलाने के बहुत बुरी तरह पिटा बहुत बुरी तरह पिटाई चले हैं कि यहां पर पुलिस आ गई है बट मुझे समझ निया रहा पुलिस ने इने देखा या फिर नहीं देखा मुझे कुछ नहीं बता भाई मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे किसी न निकलना होगा क्योंकि अगर वोल्यों गंदर चले गए तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी मैंने उस तरफ में फायर तो कर रहा है और पुलिस वाले अपनी गाड़ी मेरे पीछे ला रहे आ जाओ तुम मेरे को नहीं चेस कर पाओगे फड़ाफट से भी मैं भा मुझे ट्रावर को भी ढूंडने के लिए निकलना होगा मैं सब कुछ वैसा वैसा करते जा रहा हूं और आज जो अपना प्लान चल रहा है उस प्लान के अकॉर्डिंग हमें डायमंड कसीनो को डिस्ट्रॉइ करना है और डगगन बॉस को भी मारना है लेकिन नहीं मारना हम पर जो अपना दोस्त है रिच मैं उसने बोला है कि हमें उसे जिंदा पकड़के लाना है उसे जिंदा पकड़के लाएंगे और सब लोग मिल के मारेंगे एकदम मास्त गाइस मुझे तो लग रहा है पुलिस ना पहले से कई कुना जादा स्ट्रिक्ट हो गई है फिलाल गाड़ियां इन गलियों में लेकर आचका हूं और पुलिस वाले शायद यहां मेरे पीछे नहीं आने वाले जाना तो मुझे ट्रावर के घर पर है बट मैंने सूचा कि यहां से निकलने तो क्यों ना मैं फड़ा फट से अपनी गाड़ी भी रिपेयर कर वालू क्योंकि य जंक से मुड़ी की नहीं और एक्सिडेंट होने के चांसे और बढ़ जाएंगे फिलाल मुझे इसमें कुछ खास मोडिफिकेशन नहीं करवानी बस रिपेयर करवानी थी जितने भी डेंट वगार आया थे और चोटी मोटी चीज़े चोटी पहले जैसी हो चुकी है फिलाल सकते हैं नहीं डगण वोस को पकड़ सकते हैं तो अभी ना फिलाल में अपनी गाड़ी लेके सीथा ट्रावर के विलेज सैंडी शॉरस में पहुत चुका हूं और अभी ना मुझे लेस्टर का कॉला है था और उसने हमें बोले कि अपना चुब प्लान है ना डगण वोस को को पकंडने का और डामन के सीनों को ब्लास्ड करने का वो प्लन कल बहुत ही उस्ली 사कसीफ्फल जा सकता है क्योंकि कल हैredit है और क acontecer diamond casino में होती है बहुत बड़ी party और बहुत ज़्यादा भीड आती है बहुत ज़्यादा security भी होती है लेकिन उस भीड में हम लोग easily अंदर जा सकते है और diamond casino को blast करने के लिए में बहुत सारे bomb अंदर plant करने होंगे तो अपना काम बहुत ही easily successful हो सकता है फिलाल अभी मुझे ट्रावर को पकड़ना होगा क्योंकि ट्रावर डगण बोस के पास रहेगा तो बहुत ज़्यादा problem हो सकती है फिलाल मैं अपनी गाड़ी लेके इसकी घर पे तो आ गया हूँ यहां पर मुझे कुई भी नजर नहीं आ रहा मैं पहले घर पे चेक करूँगा बाकी लेस्टर ने मुझे बोला कि उसका जो फ्रेंड है रोन वो हमें बताएगा कि ट्रावर कहां पर है उसको अच्छे से लेस्टर ने समझा दिया क्या क्या पूरा सीन है अब फड़ पट से में चल के अंदर देखוד आ influen का पता घर पी बेठा हो यार अपना मस्ती में ओके फी लाल अभी मैं अंदर तो आ चुका ऑंब ट्रैवर यहां पर नहीं है मैं लेस्टर को फोन करके बता देता हूं कि यां ट्रैवर तो नहीं है पर साथ के साफ जससे मिलने के लिए मोग यहां पर आये हैं उसका दोस्त Ron वो भी यहां पर नहीं ओके यह आ गया तो अभी हम लोग इससे बात करने वाले हैं कि त्रैवर कहां पर है तो गाइस अभी ना मेरी त्रैवर के फ्रेंड Ron से बात हो चुकी है और मैं खाली पीली ट्रावर कुली की टेंशन में था कि यार आखिरकार इसको किसने मारा है मुझे उसका बदला लेना है बढ़ यहां पर दूसी ही नहीं कुछ हो रहा है यह जो उसका दोस्त है रोन फिलाल यह हमारी हेल्प करने वाला है और इसने में बताया है कि इस ताइम डगण बॉस के लिए काम कर रहा है और इसी वजह से उसने हमारे आगे मरने का नाटक करा यह सब कुछ मतलब वो डगण बोस के लिए वैपन डीलर का काम कर रहा है जितने भी वैपन अब लौस सैंटोस में आएंगे वो सारे के सारे डगण बोस से ट्रैवर के पास आएंगे और ट्रैवर उने ले जाके बेचेगा सब लोगों को वो भी double triple price में इतने से काम के लिए उसने हमें धोगा दिया फिलाल अभी रोन हमारे साथ जा रहा है हमें Travour के पास लेके जहां पर वो अपना weapon dealing का काम करता है बट दिक्कत यह नहीं है दिक्कत यह है कि वहां पर वो अकेला नहीं है उसके साथ और भी बहुत सारे लोग है और वो जगह है अपनी Sandy Shores की airline तो फड़ा फड़ से भी हम लोग वहां पर पहुचते हैं और मारते है Travour को जिन्दा निमारना बस पकड़ना है ओके गाईस तो अभी ना फिलाल मैं अपनी गाड़ी लेकि Sandy Shores की airfield पे पहुचने वाला है और ये train को भी अभी आना था क्या बाकि हाँ अभी ना एक बहुत ज़्यादा बढ़िया बात है अपने लिए अब देखो जिस लगा पर हम लुग जा रहे हैं ये समलो Travour का new office है जहां से वो डगगन बॉस के weapons को import export करता है मतलब यहाँ पर airfield है तो वहीं से weapons आते हैं other countries में जाते हैं Los Santos में बिखते हैं मतलब यह Travour नहमीर बनने के लिए हमें धोका दे के बहुत बढ़ी गलती करी है फिलाल Ron यहाँ पर पहुच चुका है मैं भी अपनी गाड़ी लेकर यहाँ पहुच गया हूँ और एक जो बढ़िया बात है जो मैं आपको बताने वाला था वो यही है कि कुछ weapons जो Travour के पास थे ना उसमें से Ron ने भी हमें कुछ weapons दी है जिससे हम लोगी Travour को तो नहीं वारेंगे बटियां की जो security है at least उसको handle कर पाएंगे फिलाल अभी जो अपना दोस्त है Ron वो इस Tower के उपर खड़े होकर बनाकुलर से उस पूरे के पूरे एरिया को scout कर रहा है मतलब चेक कर रहा है कि यहाँ पर Travour है यहाँ पर नहीं बाकियार इतनी दूर से कुछ नहीं वालू पढ़ने वाला इसको उस जगह के पास जाना ही होगा मैं अपना उपर आकर बैट के position ले लेता हूँ अपनी sniper बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि टाइम आ चुका है Travour को पकडने का अल्राइट गाइस तो अभी ना फिलाल यहाँ पर खड़े खड़े बहुत जादा देर हो गई है और काफी जादा रात हो चुकी है और रॉन कहा रहा है यह एकदम पॉफेक्ट टाइम है क्योंकि इस टाइम पर यह लोग अपने weapons वगारा लोड करना स्टार्ट करते हैं क्योंकि वो दूसरी country में जाने के लिए ready हो चुके है बाकि हमें उससे मतलब नहीं हमें बस Travour को पकडना है रोन अभी इस चुका के close जा रहा है ताकि वो Travour की एकदम exact position पता कर पाए और जादा सी जादा information हमें दे पाए विलाल यह वहां पर बहुत चुका वेट वेट मैं तरको देख पा रहा हूं कहां पर है तू ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है अभी अंदर जाने वाला है और हमें इसे थोड़ा बहुत कवर देने थोड़ी दिख रहा है तो चल अंदर मेरी स्प्रेसर लगाए तो इतनी बड़ी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है लेक्स को इसको भी हमने आगे बढ़ने के लिए बोल रिया है एक बारी मैं चेक कर लेता हूं यहां पर वैसे अंधेरा बहुत जादा बट मुझे दूर दूर कोई भी बंदा नजर नहीं आ ओ भाई यहां पर एक बंदा कड़ा हूँ है मुझे एक शॉट में से डाउन करें त्री तू वण बहुत ही तगड़ा इसके हैट शॉट मैंने यहां पर बजा दिया है तू अपना वड़ा वट से आके बढ़ते रहे यहां पर मुझे हाँ आवाज गाडी के आवाज आई आईआई धाए ओ पीछे से ओ ठाणिधवि टीकर है मुझे यहां पर जो लाइट इनको फोड़ना पड़ेगा ताकि जो पीछे से गाड़ी इ currently इस बौड़ाईब को देखना ले मैंने भी सारी सारी लाइट भाइब फोड थी और ये बहुत सब्सक्रागा अब лег data का बाकी ओधिगाजिक पस अबी और कोई तो ऑन्या ने बाई यहां यहां पर बंदा तोर्च लेकर आ रहा है वो भी उखड़ पड़ूगी वेट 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 एक शोट और लेक्स को वह बंदा ओर यह बंदा ओर आयोज सने देख लिया कि वहां कोई मर रहा हुए रुख जाओ ले थेरी यहां पर जो बंदा मार वह था इसने सो देख लिया था अभी तो बहुत बढ़ी गड़ वह थाथी हाँ ठीक है तो चल अपना मैं देख रहा हूं यहां पर कोई पर क्योंकि लॉस्ट यहां पर एक बंदा हो रहा है मैं किसे मारू क्या इसने शायद से रोन को देख नहीं नहीं दिखा ठीक है मैं से मार रहा हूं कोई दिक्कत नहीं है लेस्को डाउन एक और यह भी गया वाई एक एक सेकेंड में लोग इनको टपका रहे हैं बाकी यहां पर आगे भी कुछ है वैसे मौसम काफी ज्यादा बढ़िया हो रख है लेकिन रॉन की आलत बहुत ज्यादा खराब हो पाम आप से कुछ उसमें बॉम लगा फिक हो जएक पाम एक सेकेंड एक सेकेंड यार इस मुषे मढ़ें इसमें आप था है लिकॉप्टर नहीं के लिकूप्टर नहीं एक बाइचा के ज़िए रहा है फैंट इसमें यह ब्लाइब कुछ लिए काड़िश के ऩराए वाइष पाइचे गिर चुका है जहां पर रोन था उस जगह में बोध बुरी तर आहां लग चुकी है अगर मैं जल्दी से जल्दी नहीं पेचाना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी वेट रोन कहां पर था मुझे रोन को भचाना ही हो वह चुछ पिर रुख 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 सब्सक्राइब ब tulee नहीं पड़ेगा। वीट वीट better व्रॉस्त वाले प्लेइन में आकर बैट चुका है और वो मुझे प्लेइन में बैटने के लिए बुला रहा है नहीं अगर मैं प्लेइन में जाऊंगा तो यह लोग भाई शॉट मारके अपना प्लेइन भी ब्लास्ट कर सकते हैं ओके तो भी ना फड़ाफट से मुझे चल के इस प्लेइन पर बैटना चाहिए रोन काफी देर से यहां पर मेरा वेट कर रहा है और यह बिल्कुल सही कह रहा है कि अभी हमारे पास नहीं यहां से भागने के लावा कोई और ऑप्शन नहीं है क्योंकि इतर एक नहीं दो नहीं रास्ता पूरा क्लियर है फटा फट से भाई भगा ले इसको बाकि भी मुझे वाला एक बॉम ब्लास्ट करना है भाई जाफ यह बहुत गलत है इनके लिए अभी रोन जल्दी भगा प्लेन क्या कर रहा है भाई हेलो यह तो सामने से आए जा रहे है एक के बाद एक फैन ले इसको में ने मार दिया ए जल्दी भगाए– यार कया कर रहा है रॉन ह governo को भी तो फिला तोड़ तो सेफ है मोग मुझे मुझे अथी प्रैन में चाना हो गया खये लेका भाई अभी मुझे वनिं ने महां से जुम्र आपर जाना हो हम बहुत बढ़ी परॉम्हां होख एम्हा कि यहां के बैट क्या अपे अभी एक सेगिंड इसकी है इसकी मैं बजाता हूं लेट्स को फड़ा फट से ना प्लेन को मुझे लेकर ऊपर चलना होगा क्योंकि भाई यह वापिस निचे नहीं अभी रोन ने तो प्लेन उडालिया मुझे भी फड़ा फट से पीछ जाना होग बाकि यह जो बंदा है इसको देगे रहे हो कहां बैठा हुआ है अभी उसको घर लेके चलेंगे अपने बाई अभी उसको हमने गिरा दिया है वहां पर बाकि यहां पर अभी फड़ा फट से हम लोग रोन के पीछे-पीछे चलते हैं उस वाली एयर फील्ड पे वापिस लै वैसे मुझे समझनी आ रहा कि मैं लेस्टर को फून करके क्या बोलूँगा हमने बहुत बड़ी गलती कर दी गाइस अभी ना अपने लिए यह काम थोड़ा बहुत मुश्किल हो चुका है मेंस डगन बॉस को पकड़ना डामन कसी इनों को ब्लास करना अब उतना इजी नही रहेगा क्योंकि हम लोग ट्रावर को नहीं डून पाएं और अगर कुछ भी होता डगन बॉस को तो पकाट ट्रावर उसकी हेल्प करने वाला है जो कि अपने लिए बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात है फिलाल मैं इस वाली एर फील पर आचुका हूं अपने प्लेन को एक को हैंडल कर लेंगे बट ट्रावर अगर आया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है वैसे अब इतनी ज्यादा डरने वाली बात नहीं है यह जो काम है हमें अकेले करना है और सबसे ची बात तो यह है कि डामन का सीनों में बहुत ज्यादा भीड रहेगी उसी भीड आज ही सारी का सारा काम करना होगा क्य ändå कि अज है हलोवीन और आज ही डामन का सीनो में वह पार्टी जी पार्टी का में इंतजारै फिलाल उसने मुझे लॉस सैंटोस आने के लिए मना कर है उसने एक लोकेशन दी है जहां पर उसका कोई दोस रहता है और उससे में एक से और हमारी गाड़ी जो है एक टाइप से वी आईपी एंट्री में मिलने वाली डाइवन कसीनों में जो कि बहुत ज्यादा बड़े रहेगा कुछ टाइम पहले भी लेस्टर ने इसी टाइप का प्लान मनाया था और वो फिल्कुल सकसफुल गया था फिलाल वो जो बाइक है वो लेनी के लिए लेस्टर ने मुझे इसी जगा पर भेज था है उसका कोई दोस्त यहां पर रहता है जिसका गयराज है हम लोग पहले यहां पर आये हैं अफिर ने मुझे यादि लेस्टर करता हूं लेस्टर से की आखिर कार यह मुर्गी को देखो इतनी ज्यादा बाद में को चोड़ चोड़ बोलने लग जाए लो ब्रो अप ओनर हो का इस गराज के एक सब्सक्राइब रिप्लाइ तो देखो ही मैं चुप चाप बैट के बात कर रहा हूं और यह कुछ बोलने रहा हूं और बहुत तेज मारती मैंने कलती से सुरी खैर चोड़ो भी मैं अं जा रहा है वैसे इस गाड़ी में मैं किसी रेज दे रहा हूं यह बिल्कुल रॉकेट की तरह स्पीट पकड़ ले रही है और एक पर यह आप लोग ध्यान से दिखोंगे तो इसका जो टायर से वह काफी जद्ध है डिफरेंट हागी का टायर चोटा है बीचे का बढ़ा है और एक टायर राइट लेफ्ट नहीं हो रहे है यह एक्चलि टिल्ट हो रहे है पता नहीं से बाइक रोट ओ वाव बाइक भी टर्न का रहे है फिलाल अभी मुझे नहीं इस बाइक को जल्दी से लेकर पहुच ना होगा लेस्टर के पास वैसे लेस्टर के पास क्यो जाना ह मुझे अभी सीधा उन लोगों के पास जाना होगा जो कि Diamond Casino में performance करने के लिए जाने वाले हैं stunts की, ताकि उनके साथ मैं भी मिल जाओं, और मैं भी stunts करने के बादे Diamond Casino में गोज जाओं मिर से बाइक कसम से नहीं चलाई जा रही है पता नहीं, मैं assistance कैसे करने वाला हूँ हलकिसी एक बाइवीट यह देखू, यह brake है और जैसी मैं इसमें रेस दे रहा हूँ, यह बाइक सिर्फ वो सिर्फ एक 3 सेकिंड के अंदे 200 किलो मिटर पर आटेच कर जा रही है और इसकी स्पीड बहुत ही जादा है, इस इस बाइक की माक्स स्पीड कितनी है मुझे कोई आइडिया नहीं है बस इसे मैं भगाता जा रहा हूँ और भगाने में बहुत ज़दा मजा रहा है बढ़ा, मुझे एक बात का आइडिया पूरा है कि अगर अभी मैं कहीं ठुका ना तो बहुत बुरे वाला अक्सिडेंट होगा तो इससे पहले मैं अपनी स्पीड कम कर लेता हूँ एक बार ही हलका स्टन्ट मार के देखते हैं क्योंकि जहां जाना है वो लोग भी स्टन्स करवाने वाले हैं 3, 2, 1, ले वेट भाई भाई ऐसे नहीं रुख जो थोड़ा रस्ता का लिए वने दो हाँ 3, 2, 1, वेट ओ भाई इसमें विली मारना कोई ज्यादा हार्ड नहीं उल्टा ये बाइक दो बार पलट जाएगी पीछे को इसलिए मैं नहीं उचाल रज है आल राइट गाईस तो भी फिलाल मैं अपनी बाइक लेके पाँच चुकाऊं सीधा मेंस बैंक अरीना पे और इसी जगा पे मुझे स्टन्स करके दिखाने हैं ताकि वो लोग मुझे अपने साथ डामेंड का सीडो में परफॉर्म करने के लिए ले जाएं फिलाल भी जल्दी से ना मैं अंदर चलता हूं यह जगा यार बहुत ज्यादा बड़ी है और मुझे इसके बेस्मेंट में जाना है फड़ा फड़ से यहां पर बहुत जादा बील लगी है लग रहा है यह सारे के सारी लोग यहां पर ओडिशेंस चल रहे हैं कि जो इतने स बाइक में बैठता हूं और गाड़ी के साथ अरीना में एंटर होने का जो रास्ता है वो शाथ से आगे वाले कट से है बस वो कट मुझे जल्दी से जल्दी मिल जाए मुझे बिल्कुल भी लेट नहीं होना है क्योंकि साथ बज़े जैसी अंधेरा होगा ना समलो डामेंड लेट साइड में लग रहा है यहां पर लाइन लगी भी है बहुत सारी और भी बाइक्स आई भी हैं बट अपना सेलेक्शन होने ही वाला है क्योंकि यह जो बाइक है यह लेकर वेजिए और शायद से इन लोग को भी बाइक पसंद आने वाली है फिलाल अभी जल्दी से हम क defenders रख लोंब जैसला है और अपना नाम यहां पर लिस्ट कर रवाते हैं लैट स καूँ तो मेरी अभी इन से बात हो चुकिए और यह कहरें नाम ऐसे defenses में लिस्टत में होने वाला में इस पैसे भी नहीं लगए इन लगेंंगे इस जंगा पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं ह पर अपना आक्सिदेंटी हो जाए फिर तो किसी काम के ही नहीं रहेंगे हम लोग वेट भाई साहब ये स्टेंट मुझे सची में थोड़ा बहुत हार्ट लग रहा था मुझे लग रहा था यहां पर आगे बाइक फिसल जाएगी लेकिन ये इस बाइक के लिए बहुत जादा आजसान था क्योंकि इस बाइक की जो टायर्स की ग्रिप है ब्लस बाइक की जो स्पीड है वह बहुत जादा तगडी है एक बेस्ट में मुझे प्रॉब्लम नहीं आ रही भाई मितलब एक नॉर्मल रास्ते की तरह में यहां पर बाइक चला रहा हूं बाकि ये कुछ अजी शाया दी किसी ने मारे हूंगे क्योंकि इनिस्टंट्स को करने के लिए चीह होते है प्राक्टिस या फिर एक अच्छी बाइक जो की मेरे पास है और फिलाल क्या ही तगडी जंप मारके मैं नीचे आ चुका हूं वह आ पर सलते हैं और पता करते हैं कि आकर हमारा या सिलेक् करना होगा तभी हम लोग इनके साथ मिंच इनके ग्रूप के साथ जा पाएंगे ओके गाइस तो अभी फिलाल मैं मेस बैंक अरीना वर स्टेडियम से बाहर आ चुका हूं और अभी मैं जाने वाला हूं फड़ा फट से एक बढ़िया से शॉप पे जहां से मुझे अपना मन तो कुछ औरी करने वाले हैं डगगन बोस को पकड़ना है और डामन कसीनो ब्लास करना है आज ना मुझे पता नहीं क्यों यह शायर थोड़ा सा भरा भरा लग रहा है मतलब यहां पर बहुत जादा लोग नजर आ रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि हैलोवीन की डाइम पर सब यहां पर अपना मस्त घूमने आते हो वेट भाई साब यह क्या अभी तक हम लोग ट्रावर के गाउं में और हाईवे और गूम रहे थे वड़भी में सीटी में आगे पता चल रहा है कि जैसे यहां पर कोई बहुत बड़ा इवेंट होनी वाला हो इतनी जादा डेकोरेशन मैं पहली बाहर देख रहा हूं लॉस सेंटोस में अब कहर इतना सब कुछ हो रहा है तो भाई लोग तो घूमने आएंगे ना चार तुराफ गाड़ी है गाड़ी वह दो पहर के डायम पर वाव अब फड़ावट से मैं भी अपनी गाड़ी दर दर घुमांगे देखता हूं कि आगरकार यहां पर हो नहीं कि भाई बिल्कुल देखने में लगी नहीं रहा कि लो सेंटोस हैं यहां पर इतनी जादा डेकोरेशन हो रखी है हर एक जगा को ठक दिया है या पर इतनी लगा दिया है और भाई कुछ नहीं समझा रहा कि आखिरकार यह मैं कहां आ गया हूं फिलाल वेट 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 डेकोरेशन को देखने को चकर में मैं कहां जाता जा रहा हूं मुझे अभी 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 मस्त कपड़े मीस कॉस्ट्यूम करीना है बाकि वो जो कॉ बहुत ज़्यादा पत्ति है और मैं को यहीं से बाइक निकालनी है कर वो जो कपड़े वाली शॉप ती ना वो पीछे है फटाफट से गाइस अभी अपनी बाइक लेके मैं चलता हूं यहां पर हां तो इस शॉप पर आना था मुझे खेर यहां पर अभी काम चल रहा है यह लिए बहुत ज़्यादा गंदगी भी मंचे ओविट अंदर रख लेता हूं लेट्स को अभी अंदर चलके अपने लिए बढ़िया से कॉस्ट्यूम खरीद लेते हैं जो कि अपने पर बहुत ज़्यादा सूट भी करेंगे तो मैं पहले च्राइक कर लेता हूं कि मेरे पे क बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है क्योंकि यह है एक जॉकर आउटफिट वैसे इस आउटफिट में थोड़ी बद प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि इसमें लोग और एक बहुत तगड़े क्रिमिनल लग रहे हैं पता चला यह ड्रेस तेकने के बाद हमें कसीनो में एं इतना चाहता बढ़िया मौसम था यह बारिश कहां से शुरू हो गई इस टाइम पूरी सिटी में सब लोग अपने लिए बढ़िया बढ़िया कॉस्ट्यूम्स पर्चेस करें और उस भाई सब जी को देख ओ तेरी एसी ओ हो सही में मैं उसे बस जराना चाहरा था और मैंने किसी रेज दी बाइक पूरी जंप मार गिर गया वो भी की चड़ में ठीक है फिलाल अभी जल्दी से लेस्टर की पास पोस्ते हैं वैसे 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 ओ सोरी मैं यही बोलने जा रहा था कि बाइक को कंट्रोल करना वैसी इतना मुश्किल होता और इस टाइम तो किसी और सिटी या फिर किसी और बड़ी मॉर्ण कंट्री में आ गये हैं यहाँ गाइस लेट्स को तो अभी फिलाल मैं अपनी बाइक लेके पांचने वाला हूं सीधा लेस्टर के सीक्रेट बेस पे बागे जैसा कि मैंने आप लोग को कहा थाना वाई फुल क्रीमिनल वाली लुक आ रही है वाई बहुत ज्यादा डेंजरस लग रहा है इस टाइम पर माइकल फिलाल मैं या पर आचुका हूं अपनी बाइक लिए कि जल्दी से पनी बाइक को यहीं पर पाक करते हैं ठुकते बचे है वरना भी हैंडली तूट जाता आगे वैला भगवान बैसे बार लेस्टर से बात हो चुकी है और अब मुझे ज़्यादा टेंशन लेने की जरुत नहीं है क्योंकि इसने सारा का सारा सीन जो सौट कर दिया है मतलब कि मेरे को टेंशन हो जी थी कि आकिरकार डामेंड कसीनों में मैं वैपन्स हो रही है बॉम बगर कैसे लेकर घुसूंगा और अगर नहीं ले जाओंगा तो फिर डामेंड कसीनों ब्लास्ट कैसे करूंगा बाकी लेस्टो कह रहा है कि उन सब चीज़ की टेंशन मतलो जब एक बारे तुम वहां पर पहुच जाओगे तो यह एक ड्रोन के थू हमारे पास वैपन्स पहुचा देगा मेंस अभी अप कि कुछ भी क्या करके हमाई पूरा-प्रोर तरीका पता है हम कैसे जाने वाले हैं अपने पास बाइक है हमें आईडी मिल चुकी है किस तरीके से हम लोग परफोर्मेंस करने वाले डायमंड कसीनों में जल्दी से अपनी बाइक उठाते हैं और निकल लेते हैं सीधा इसके इसमें बैठे बैठे भी काफी जादा देर हो गई है और अच्छी बात तो ही है कि यहां पर बारिश बंद हो चुकी है फड़ा-फट सब इतना भी खतरनाक साउंड नहीं है वह देखो वो तो साउंड डेकर की बाइक सची में रॉकेट ही लगती है कोई बाहिक तो लगती बड़ साइडली बारिश होनी की विजए से लगता है आदे से जादा बंदे घर में हैलोवीन सेलिब्रेट कर रहे हैं बाकि यार यहां पर इतनी जादा डाकूरेशन कर रहे है कि देखने में लगी नहीं रहे कि यार यह लॉस सैंटोस है फिलाल अभी मैं पहुचने वाला कि इस जगह को ब्लास्ट करने वाले हैं यार यह इतना ज़्यादा अच्छा लग रहे हैं किसे देखके बिलकुल भी ब्लास्ट करने का मन नहीं कर रहा बट ही अपना मिशन है और मुझे बिलकुल भी मिशन से नहीं है लेट्स को फटा-फट से अभी बाइक लेकर अंदर और लेस्टर ने बिलकुल साही का था कि यहां पर बहुत जादा सिक्यारटी है वह भी डगधन बॉस की सिक्यारटी के साथ साथ बाइसाब इन लोगों ने तो एर डिफेंस लगा रहे हैं तो इससे ठीक है यहां पर अभी मैं देख लोंगा वो अपने पास कोई वैपन्स सब्सक्राइब कोई दिख्कत नहीं होने चाहिए मैं आपर आच चुका हूं अपनी वी आईपी एंट्री होनी चाहिए लेट्स को फड़ा फड़ से हम लोग अंदर चलते हैं एलो है हट आइस अपने साथ एक बहुत गलत सीन हो गया यह बंदा कह रहे है कि यहां से सिर्फ सिर्फ सिलेब्रिटी स्टाफ और वी इपी लोगों की एंट्री है लगता है लेस्ट रू किसी ने एक बलत इंफॉर्मेशन दी दी थी क्योंकि अभी अपनी एंट्री डामन कसीनों के अंदर होई नहीं सकती इसने काया कि जितने भी शो हो रहे हैं इस बार कसीनों के लिए कसीनों की बाक साइड में हो रहे हैं और जितने भी लोग के कसीनों वाले वो सारे विंडोस से और पैंट आुस से इस शो को इंज्यू करने वाले हैं लगता है लास्ट वाले सीन की विज्ए से यह लोग ऐले आता हूं यार कोई ना कोई रस्ता तो मुझे ढूंड नहीं होगा अंदर जाने का अधर्वाइस बहुत ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी यहां पर पूरा का पूरा स्टंट जोन बना हुआ भाई लेट्स गो अभी फिलाल मैं अपनी बाइक यहां से बाहर आचका हूं और मेरे सामने है एक बहुत बड़ा स्टंट राम्प जो की मेरे को बहुत जादा हूं जाही पर कुदा देगा फिलाल आप लोग सोच रहे होगे कि यार मैं यह स्टंट में गुस रहा हूं तो सीन कुछ अगर खाली खड़े होंगा तो दिकत हो जाएगी इससे बड़िया मेरे को बाइक चलाते चलाते कुछ नों कुछ सोचते रहना है मैं सुच रहा हूं कि यही से जब मार के सीथा दाइमन के सीनों की जहत पे चले जाओं बट नहीं यहां बहुत ज्यादा सिक्योरटी है मेरे पूरा ठोक डालेगी मेरी जेब में एक पिस्तल तक नहीं है कोई आर्मर कुछ भी नहीं है और में यह जो काम है बिना किसी चीज के करना है फिलाल यह बहुत देंचरस है नहीं यह मुझे नहीं करना चाहिए था ओ भाई इसमें तो घड़ बड़ी हो जाएगी मैं सहीं बत आगे हो पर अभी अंदर का अंदर यार फिर को बाई घुमागी ही लानी होगी क्या कि यहां पर कोई बाक साइड में रास्ता ओ विट आगे आगे शाद से एक जगा खुली भी है यार अभी ना मुझे बिल्कुल नहीं समझा रहा कि आकरकार मैं कैसे इस कसीनों के अंदर कर सकता हूं शाद से भी मुझे लेस्टर की लेनी पड़ेगी क्योंकि वही अभी मेरे को कोई दूसरा नया रास्ता बता सकता है कसीनों के अंदर जाने का बड़ वीट यह बाक साइड में अलग इविंट चल रहा है यहां पर कोई रेस वागे हो रही है क्या मैं एक बार ही है यहाईवइन टॉर्णमेंट होता है और इस टॉर्मेट में जीतने वाले को अराउं 50000 डॉलर्स मिलने वाले है और साथ ही अंत्री मिलने वा लिए कंद सो कि मिलने वाली है बगलग इस हमारे करना क्off сßenum होने वाली है क्योंकि इस टाइम अपने पास एक बाइक नहीं है एक रॉकेट है लेट्स को इन्होंने बोला है कि अभी सिर्फ और सिर्फ पांच लोग और आना बाकी है जैसी वह आ चाहेंगे यह जो टॉर्नमेंट है यह स्टार्ट हो जाएगा जब तक हम लोग आगे चल के वेट करते हैं क्योंकि वो जो रेसिंग टॉर्नमेंट है वो यहां से स्टार्ट होने वाला है उसकी जो एंट्री फीस थी वो मैंने पे कर दिया जो कि वन थाउजन डॉलर से बट कोई नहीं हमें पैसों से कोई मतलब नहीं है हमें बस वो रेस जीत के वी आईपी पास्ट यह कसीनो के अंदर एंटर होने का और यहां सारे के सारे रेसर से एक दाव मस्त रडी हो चुके हैं सबने हेल्पिट लगा लिए सेफटी के लिए वैसे अभी न मुझे इन भी बहुत ज्यादा हासी आ रही है क्योंकि इनको कोई आइडे है कि आखिर इनकी क्या बैंड बज आपनी बाइक वैसे यहां पर जादा स्पीड नहीं कर सकते क्योंकि आगे से बाइक मोड नहीं है लेट्स गो अब टाइम आ चुक है अपनी बाइक को भगाने का मैं सोचरों पहले नहीं को आगे जाने जाता हूं फिर एक ही बार में छे के छे लोगों को ना मस तरीके से प अब अपनी बाइक की स्पीड सीधा चार सो पहुचने वाली है और यह आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है अपी ठुक जाता मैं सही बता रहा हूं फिलाल यह जारे वह सारे के सारे रेसर एक गया दो गया तीसरा गया और यह ट्रॉन बाइक वाला भी गायब और हम लोग आ तक लिवान बाइक कर एं zrobić मेरी में कहलती है अपनी बाइक बहुत जादा सूपर फास्त है व Y fucked पंद बहुत पीछे में आ रहे है वहाँ का इसто को सब से निखिगा रहे हो ऊकिध यह ग करने के चक्र में मैं इस रेस्सरीज हो जाता वो तो सही है कि इसकी ग्रिप बहुत अच्छी है वैसे एक तो यह रात की रेश में ऐसा होता ही है अगल बगल एनिमल्स आज आते हैं वो ढंक से कुछ नजर नहीं आता खेर ठीक है एक तो यहां पर स्ट्रीट लाइट सोनी चाहिए थी जो कि नहीं है फिलाल अभी मैंने सब को मैंने एक छोटी सी गलती कर दी मैं भूली क्या था कि अपनी रेस जहां से स्टार्ट हुई थी न हमें यह वाला चेक्पोइंट क्रोस करके वापिस उसी लोकेशन पर जाना था यूटन मारके और बाइक को स्पीड में बगाने के चक्कर में आगे जादा चला गया वही मैं ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो जाए कि फिलाल इस टाइम पर अपनी जो बाइक है वह 400 किलोमेटर पर आरके स्पीड से चल ले मैंने एक बाइकर को तो पीछे कर रहा है पता नहीं वह अपना ओपनेंट था या फिर कोई एक नॉर्मल बाइकर था पता नहीं फिलाल ओ य बहुत तकडी चला रहा है और इसको इस टाइम पर ट्राक से अटाना थोड़ा बहुत मुश्किल है लेट्स को उसको मैंने गिरा दिया है उसका तो गलती एक्सिडेंट होगा बारी है इसकी तेरी हैसे कि तैसी तेरे को जितवातों मैं व्याइपी पास एक दिन हेलोवीन ओ भाई वो अपना निकल रहा है रुख जाओ एक टार्गेट को पीछे कर रहा दूसरा वाला ही आगा मैं आज सब को ऐसी बाहर कर दूँगा रेस एडिगा तुम लोग तो जाने ही नहीं वाले एक सेकेंड इसको बारियर में बिढ़ा हूँगा क्या कर रहा है तू आजो आजो आजो ओके तो अभी दोनों मेरे से आगे जा चुके हैं बारियर में इनको बिढ़ाने की 3 2 1 लेट्स को वो तो बहुत उचा चला गया ओ नहीं ट्रोन बाइक वाला निकल चाहेगा तो मैं क्या कर रहा हूं रुख जाओ वो जादा आगे निगा सही है तो इसकी मैं ब इस पर फोकस कर लेता हूं मैं जीच जाओंगा कोई भड़ी चीज नहीं बस में कोई डर यह लग रहा है कि ट्रोन बाइक में बहुत अगड़ा बूस्टर होता है उसने एंड टाइम पर मारा खैर अब क्या ही मारेगा है लो वह तो बहुत जादा दूर रह चुका है एक मि चारा वाय बाकि दो रेसर्स का अक्सिरेंट करवा दे हमने बहुत ही जादा गलत वाला लेट्स को तो गाइस अभी फिलाल सारे के सारे रेसर्स अपना यहां पर आ चुके हैं और इसको पता नहीं क्या परेशानी हो गई है यह पहले तो उसकी बाइक लेकर आया और अभी बाइक अपनी घड़ी नहीं कर रहा है उल्टा उसकी बाइक पर ठक करें मारे जा रहा है फिलाल अपना काम होगा है मुझे चलके फड़ाफट से वियाईपी पास लेना चाहिए डायमंड कसीनों में एंटर होने का हो सौरी यहां पर भाइब बहुत ज्यादा सिक्यूरिट बढ़ गी है मतलब डगन बोस ने ऐसी चकाप भी बंदे लगा रहे हैं ओके तो विनर अपनी बाहिक से उतर चुक है और चलते हैं वियाईपी पास लेने के लिए लेट्स को ओके तो फाइनली इतनी ज्यादा मेहनत करने के बाद आकिरकार हमें डायमंड कसीनों के अंदर जाने का वी आईपी पास मिल गया है अभी मैं चाहूं तो पारकिंग से में गेट से बैक गेट से कहीं से भी इस कसीनों के अंदर एंटर कर सकता हूं सही में यार बहुत ज्यादा मैनत करनी पड़ गी मैंने नहीं सोचा था कि डगन बोस के आने के बाद सिक्योरिटी इतनी पार करनी करनी है कहीं पता चला मैं यहां पर गोम और लोग मेरी बाइक चुरा के ले गए तो अलगी लेने के देने पड़ जाएंगे यहां से अंदर चलते हैं तो यह मैं अपनी बाइक लेकर आचका हूं सिधा कसीनों में और यह देखो आते यह मैं क्या देखने को मिला फ्रारी वाव लेट्स को पीछे वाला ब्लॉक खाली है फड़ा फट से जलके मैं अपनी बाइक को यहीं पर पार कर देता हूं वैसे अगर देखा जाया ना तो इस पारकिंग में जितनी भी गाडियां खड़ी है ना शाय से बाइक उन सभी कार से महंगी होगी बाकि इन चोड़ो जो भी है फिलाल अभी मैं जल्दी से चलता हूं सीधा कसीनो में अपनी मस्ट एंट्री हो चुक है यहां पर मुझे अपना व्याइपी पास लगाना है और अंदर जाना है ओल डन फड़ा फट से अभी हम लोग चलते हैं सीधा कसीनो में अब हमें यहां पे कोई अब दहुत भी नहीं रोकने वाला अंदर जाने से अब ही बिना एक चोटी सी प्रोब्लम है और वह प्रोब्लम यहें कि अपने पास यहां अर्मर है नहीं कोई वेपन है नहीं कोई बॉम्ब है तो आखिरकार हम लोग इस कसीनों को यहां पर तो देखने में अनलागी लग इसने हैलोवीन आउट्ट पहने वी है वैसे गिटारिस्त ही बोलते हैं बहुत अच्छा गीटार बजा रहा है बाकि मेर को ऐसा लग रहा है कि यहां पर ना सारे की सारे जो डगन बोस्थ के दोस्त है ना सारे माफिया बगेरा मतलब यह वही सारे बिजनसमेन चुप-चुप में यहां पर आये में हैं बाकी हां अभी मुझे इन पर कम फोकस करना है फड़ा फट से ना पहले मुझे एक प्राइवेट स्पेस में जाना होगा मैं तो सोचके यहां बहुत ज्यादा भीड होगी ऐसी बीच बीच में चुप चुप के बॉंब प्लांट कर दूँगा इधर एक बार लेस्टर से बात करते हैं और पता करते हैं अभी भाई पीचे भी पूरी भीड लगी विया ऐसी बात निया है कसीनों बरा हुआ है इस नाइम पर पूरा का पूरा हाँ यह रहा रेस्टरूम लेस्ट को फटफट से इसके अंदर चलते हैं बसे अभी फीमेल अरे फ भीजवाने वाला है और नहीं भी भीजवाएगा तो पहली बता दे मैं यहां से बाहर निकल लेता हूँ फिलाला भी यहां पर मुझे कोई भी सिक्यॉर्टी गार्ट तो नजर नहीं आ रहा यह एक बंदा खड़ा है क्या ही हमारी बात सुनेगा वैपन से इसको समझ भी न निकलना भी मुश्किल हो जाएगा प्लस यहां पर सिक्यॉर्टी बहुत ज़दा बढ़ जाएगी हम लोग कोई भी बॉम बगारा प्लांट नहीं कर पाएंगे इसलिए लेस्टर कहा रहा है कि तुम कुछ भी करके न सीधा पैंठाउस तक पोचो और वहां पर वह एक ड्र और इमने से कोई ना कोई मुझे बॉम प्लांट करते हुए जरूर देख लेगा फिलाल उपर चलते हैं ओल्राइट लिफ्ट से मैं उपर आ चका हूँ पेंठाउस पे और अभी मुझे जाना होगा पैंठाउस की रूफ पे जहां पर लेस्टर ने हमारे लिए वेपन्स भ कर रहा हो मेरे पास वैपन्स निए मैं कोई चोरियों कि तरह नहीं चलро हूँ नोर philosoph stuk कर रहा हूं कि कहां से मैं इसकी चथ में जा सकता हूँ क्योंकि ट्रावर ने नव्पन्स इस चथ नहीं उपर वाली चथ लिचवाया से थीषी सी बात है चुपते हुए मैं आगे जाने वाला हूँ कुछ पता नहीं है पता चला नीचे जाड़ियों में CCTV कैमराज लगा रखे हूँ बाकि यार मैं भागता हूँ यहां पर तो आगया था मेरे को लग रहा था इदर उपर जाने का रास्ता होगा बट है रास्ता पर बहुत या फिर कोई ना कोई तरीका होगा उपर जाने का पका बाकी मैं इन लोगों के आगे ऐसे जंप मार के इदर उदर करेंगा तो इसे दिक्कत तो नहीं होगी ना मैंसे ठीक है लेस्को भी फटा-फटा-फटा-श्याड़ियों में कूता हूँ और अराम चे मैं यहां पर एक जो कि अभी लेफ्ट चाइट पे गया है मैंने उसे पूरा जाते वे देखा है हो सकता है वो इस तरफ को वापिस आएगा बस मुझे कोई उस साइट से ना देखे मैं यहीं पर उसका वेट करता हूँ जैसी वह वापिस आएगा मैं ट्राइ करूंगा उसको माई आगया मैं मैं इसको बोली रहा था और यह वापिस आगया है अभी मुझे इना इसे सिर्फो सिर्फ एक से दो शोट में डाउन करना है क्योंकि इसके पास एक आजॉल्ट राइफल भी है M416 तो एक काम करता हूँ मैं उसके दुबारा आने का वेट करता हूँ जब तक यह जो सीमिंग कैमरा यह तो ज्यादा पास आ रहा है एक सिकनी स्की टांग ले अभी इसके मस्त मुका मैंने बचा दिया है ओ वे बच ओ भाई भाई बच ओ भाई साब इसके अंदर भी जान है इसको फाइनली मुझे गन मिल चुकी है यह देखो उपर मैं आपको दिखाता हूँ क्लोस करक अपनी बैंड वज्जा थी तो अभी CCTV कैमरा सामने ही है इसके पास मुझे गन मिल गई है गाइस एक नहीं मुझे इसके पास से दो गन मिल गई है और अच्छी बात तो यह है कि दोनों गन में सप्रेसर लगा हुए है मुझे भी फटा-फट से ना यह जो CCTV कैमरा है इन पर बुलेट मार के इने डिसेबल करना है और यहां पर उतिरी भाई सब सामने से एक बंदा हो रहा रहा है और मैंने लाइट फोड़ी थी शायद उस तक साउंड नहीं पहुचा है मुझे इने से फटा-फट से टपकान होगा रुक जो लेट्स को यह रहा तीरी ऐसी किता सी ग बाकी यहां पर उन्हाले जो रूम है इक बारी में इसक अंदर चल कर देखता हूं क्या पता अंदर जाने की सीड़ी हो उपर जाने की सीड़ी तो नहीं पर जो चीज यहां पर मिलीए वह सबसे जादा इंपॉर्टेंट है गाईस अगर मैं इसको फोडता हूं तो डायमन क सीनों की इलेक्टरिसिटी कट हो जाएगी पर ये सिफ इतना सा सोकेट नियुका यार इतने बड़े कसीनों का शायद आगे भी कुछ रूम से हैं और हो सकता है वो भी रूम क्या पता इसी चीज के हो या फिर कुछ ना कुछ तो इसके इंपोर्टेंट होगा मैं एक बारी कर दूंगा और जब पूरे में अंधेर हो जाएगा फटाफट से बॉम प्लांट कर दूंगा में पास जादा टाइम यह सारा का सारा का मुझे जल्दी से जल्दी करना है लाइट सारी की सारी ब्लास कर देता हूं ताकि कोई CCTV रह भी जाए ना तो भी उसके बाद मुझे को काँ के लिए अगे मेरे सापसे कोई भी नहीं है संदी मेहनत के अचुका हूँ डॉमल का सीनउ की रूफ पर फिलाल सबसे फेले मुझे उपनी गन बाहर निकाल के ले लेना चैंगा यहाँ पर जितनी भी लायट से सामने कहली कॉप्टर खड़ा होई बट मुझे ने लगता है इससे मुझे कोई प्रॉब्लम है और यह वो ड्रोन जो की लेस्टर कंट्रोल कर रहा है वो मुझे ले बॉटेमि को बेटाग से ये दिसक के निकाल लेते हैं और लेस्डर ये यह ले से लेंगा तो अभी मैंने इसमें से सारा का सारा important समान अपने लिए बाहर निकाल लिया है जिसके थुरू मैं diamond casino को blast करने वाला हूँ फिलाल नीचे चलते हैं बट नीचे तो एक बंदा कड़ा हुआ है जिसको मारना कोई बड़ी बात नहीं है इतने भी हैं सब कुछ destroy हो जाएंगे power suppliers और पुरी को पुरे diamond casino की electricity जाएगी और इसी का फायदा उठा कर हम लोगी इन bombs को main main जगा पे plant कर देंगे वैसे आधेस जाधा destruction तो इसी से होने वाला यह जो मैं कर रहा हूँ पूरे दो floor गिर जाएंगे और दो floor गिरने से नीचे का एक floor तो ऐसी जाएगा बाकी बची basement और बाकी दो ground floors okay guys तो अभी मैंने यहां पर हर एक रूम में अच्छे से बॉम लगा दिया है बस एक यह वाला last room रह गया था यह नीचे से धुआ कहां से आ रहा है बाई इन लोगों को बिल्कुल भी शक नहीं होना चाहिए मेरो पर एक तो हेलोवीन का टायम में क्या वन की घुम रहा हूं मैं तो सही हूं बट यह लोग को जीब लगना चाहिए यह भी तो मतलब इसे court pen pen के आए हुए हैं जैसे यहां कोई बहुत बड़ी business deal होने जा रही हो फिलाल हां मैं बिल्कुल सही था यहां पर नीचे kitchen है और वो जो smoke था शायद से वो यहीं से आ रहा होगा इधर नहीं मेरको तो main नहीं अभी सीधा ground floor पर चलते हैं ना यहां से ओके गाइस तो यह मैं आ चुका हूं diamond casino के ground floor पे means main building पे और टाइम आ चुका है अभी bomb को blast करने का यहां पर full dance चल रहा है मैं चोड़ा सा side खड़े होता हूं बस मुझे कोई देखे ना 321 let's go ओ बाइस आप जैसा कि मैंने कहा था पूरा का पूरा माहोल चेंज हो जाएगा फिलाल यहां पर electricity तो नहीं गई है मतलब शायद diamond casino का कोई और भी battery backup है लेकिन हां यहां पर काफी ज्यादा अंधेरा हो चुका है पर main area यहां पर कुछ खास ज्यादा अंधेरा नहीं हुआ पता है नहीं भाई इन लोगों ने क्या solar panel से कर रहा है अभी तो बाहर सूरज भी नहीं निकल रहा है फिलाल यहां पर अंधेर है यहीं सही मोगा अपने bomb वगएरा मैं बाहर कर लेता हूं और यहां पर कोई भी camera नहीं है एक bomb तो यहां पर अपना बनता है let's go एक bomb मैंने लगा लिया है दूसरे वाले bomb को यहां पर लगाते मुझ कुछ भी खास नहीं देखने वाला कहीं कहीं पर अंधेर है कहीं कहीं पर नहीं भी थो थोड़ा बहुत समल के बाकी मेरे पास जो गन है जो कि मैंने उस टर्रिस्ट के उठाई थी इसमें एक मस्त टोर्च भी है आगे थोड़े बहुत लोग हैं तो मैं आगे नहीं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहां पर कुछ लोग है राम से बॉम लगाऊंगा अंदर सीधा पॉर्ट सेट के यह वाला बॉम ज्यादा गलत जगह पे लगा है एक एक मेनेजमेंट वाला एरिया इस तरफ में अभी तक नहीं गया था शायद से यह ओफिस जाने भी चले जाए और फिर इसे रोकना मुश्किल हो जाए और भाई साहब सही है मैं उसे यहां तक नहीं लेकर आया वरना गड़ बड़ जाती यह लोग यहां पर खड़े होकर अपना बाते करते अभी फिलाल यहां से बाहर चलते हैं इस तरफ भी मिलोंको कोई नजर नहीं आ पूरी की पूरी बिल्डिंग जो है वो में पिलर स्पे टिकी होती है और वो जो बॉम्ब है मैंने पिलर पर ही लगाए है बस यह वाले गेट पर लगा है ताकि आख पूरी बढ़ते चले जाए अगर थोड़ा बच कुछ भी जाए ना तो वह भी आख से जल जाए क्योंकि यह हमारा काम है डिस्ट्रॉय करना तुम लोग अच्छे से डिस्ट्रॉय करके जाएंगे इस वाली वॉल पर भी लगा देता हूं सामने भी यहां पर एक बॉम लगा देते हैं बहुत सारे बॉम हो चुके हैं डगगन बहुत यहां पर आने ही वाला होगा मुझे फटा बाहर निकल के इन सभी को ब्लास करना है ताकि जो बिल्डिंग है यह पूरी की पूरी गिर जाए लेट्स को कहां से बाहर निकल हूं को थोड़ा अजीब सा लग रहा है पतानी क्यों ठीक है रवास से कोई डरने वाली बात नहीं है जहां से हम लोग अंदर आये हैं मैं से बाहर आ चुका हूं और अब टाइम आ चुका है इन सभी बोहम को ब्लास करके डावन कसीनो को अड़ाने का बट मैं सोच रहा हूं कि क्यों ना उससे पहले अपनी बाइक थोड़ी पीछे कर लेते हैं पता चला है बिल्डिंग अपने उपर ही आगी गिर जाए तो चलो इस टाइम आ चुका है लोस सैंटोस की सबसे ज्यादा लक्शुरी सबसे महंगी चीज को ब्लास करने का बट एक सिकिन यह पीछे क्या कर रहा है बाइ मुझे लग रहा है कि इसको सम्मालू पढ़ चुका है और मेरे मुड़ते यह मुझे मारने वाला है बट वेट मेरे पा है और अभी फटा फट में अपनी बाइक यहां से निकाल लेता हूं भाई सब पता नहीं उस ग्रिनेट से डगन बॉस को कुछ हुआ है या फिर नहीं ओ तेरी है मैं यह गिर चुका हूं पका वो मुझे पकड़ने मेरे पीछे आई रहोंगे या रुख जाओ ओकी गाइस तो भी फिलाल मैंने अपनी बाइक यहां पर उठा लिए जल्दी से स्टार्ट कर लिए पर सामने से यहां पर भी बंदे आना स्टार्ट हो गए हैं और मेरे पास एक पिस्टल है जो कि मैं बाइक पर बैट कर चला सकता हूं ओ भाई कसीनों का तो बुरा हाल हो गया ब्लास् गाईस अभी ना मुझे कही ना कही चुपना होगा लग रहा है डगण बोस ने पूरा का पूरा शेयर इस टाइम ब्लॉक कर वा दिया है ताकि हम लोग कही पर भी भाग के ना जा पाएं वेट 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 सामने से भी उसकी गाड़ी के सायरन की आवाज आ रही है ए तो गाईस यही है वो जगह जिसकी मैं बात कर रहा था बस मुझे आगे जाना है थोड़ा सा और वहां एक टैनल है जिसके अंदर मैं छुपके बैठ सकता हूँ जब तक यह आता नहीं है तब तक के लिए ठीक है लेट को गाईस अभी फिलाल में अपनी बाइक यहां पर ल बात हो चुकी है और वह कह रहा है कि तुमना टैनल की दूसरी साइट से जल्दी से जल्दी बाहर निकलो यह जो लोग तेना यह उसकी बस थोड़ी सी सिक्योरेटी थी बट अभी उसकी पूरी की पूरी सिक्योरेटी डगण की मेरे को मारने के लिए मेरे पीछे पड़ सिक्योरेटी के साथ सेलिब्रेट करने आ रहा था और उसकी आखो के आगे पूरी पूरी बिल्डिंग ब्लास करी उपर से मैंने उसके उपर ग्रिनेट फैक दिया बट लगिली शाद वो उस ग्रिनेट से बच गया है पर मेरा कुछ नहीं पता मैं बच पाऊंगा या पर न सब यहां पर तो और भी काफी सारे बंदे बेठा रहे हैं और इधर तो आगे जाने का रास्ता भी नहीं है और पीछे भी पूरा का पूरा रास्ता इन लोगों ने घेर रखा है वह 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 तो शुकर है कि जो बाइक है थोड़ी बहुत पावरफुल है वरना भी तक यह ब को बाइक से गिरा आलता है तुम्हारी ऐसे कि तैसी भाड में जाओ तुम स्टन्ट मार के निकाल लूँगा बिचारे डर के मारे नीचे उच जा रहे हैं अभी मैंने बाइक ओ नहीं यहां पर बहुत बड़ी करपड होगी है उसको मालूम ही नहीं पड़ा है कि मैं पीछे इस पार नहीं आ पाएंगे खेर की आख बुझा ले तो बात अलग है पर मैंने देखा उनका एक बंदा शाइट से जलके मर गया उस आँको पार करने के चक्कर में सामने एक बंदा हो रहा है इसको भी मैंने मार दिया है पीछे भी खतर है सामने भी खतर है ओ विट भाई य कोई दंडा मार रहा है मेरे पीचे से आगे फिलाल ठीक है यहां पर एक बंदा और था यह भी डाउन है और भी काफी सारे बंदे सामने हैं जिन से लड़ना बहुत जादा है स्टाइम हार्ड हो रहा है लेट्स को मैं पर एक बॉंब डाला हूं और इस बॉंब को मैं भी मस ए लिकत की बात है इधर तुम आग लगी और इधर एक बाइक है जो कि मुझे ले लेनी चीए लेट्स को अपनी बाइक सामने से निकालने लाइक बिल्कुल यह मुझे आग पर से तपा के पीछे से जाना पड़ेगा पीछे एक मैट्रो वाला रास्ता है उस मैट्रो वाले र वेट यहां पर स्टेशन है या फिर नहीं नहीं यह स्टेशन थोड़ी है अंडर कंस्ट्रक्शन है अभी तो यहां पर यह नहीं रुखने वाली यानि मुझे आगे जाना होगा लेस्टर को मैं इस जगह पर भुलाता हूँ शायद से हमारी हेल्प करने यहां पर जरूर आ यहां पर तो पका वो मुझे ढून डालेंगे मुझे वापिस अंदर चलना चाहिए वो जगह शायद से पहले से जादा सेफ थी तो अभी ना फिलाल मुझे इस टनल में वेट करते करते बहुत जादा देर हो चुकी है लेस्टर ने मुझे यहां पर रुकने के लिए बोला है बड़ इस टाइम पर पुलिस भी बहुत बुरी तरह हाथ धोके हमें पकड़ने के लिए नहीं हमारा एंकाउंटर करने के लिए हमारे पीछे है फिलाल लेस्टर इस मैट्रो स्टिशन की बाहर मेरा वेट कर रहा है मुझे यहां से बाहर निकलना होगा क्योंकि वही अभ क्लिन ट्रैवर में से कोई ना कोई होता था कितना असान रहता था काम बट अभी काफी जदा प्रॉब्लम हो चुकी है विलाला भी मैं यह से बाहर आ चुका हूं यह यह लेस्टर की तो गाड़ी है लेस्टो अपनी बाही कहीं पर खड़ी करते ओ भाई पूलिस वालों के यह तो F5 भालों भाई बैठो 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 गाड़ी में एक सिगेंड है लेस्टर बहुत जादा घुस्से में आ गया मुझे अभी ने मारना होगा ओके लेस्टर पहले गाड़ी में बैट इनसे मोग बाद में लड़ते रहेंगे बाकि यह जो गाड़ी लेकर रह क्योंकि इसकी जो असली पावर है वह अगर मैंने दिखा दी तो शहर को बहुत डैमेज हो सकता है गाइस इस गाड़ी की इसली पावर यूस करने का मनना मेरा बिल्कुल भी नहीं कर रहा बट यह जो पुलिस वाले हैं यह हरकत ही कुछ ऐसी करने है कि अभी मेरे कोई करना ह पड़ेगा एक सिकिंड के अंदर हर कोई मारा जाएगा यह इतना जादा पावरफुल वैपन इस गाड़ी में लेस्टर ने लगवा रखा है लेट्स को अभी फिलाल कोई भी हमारे ने आगे ने टिकने वाला और अभी मैं जाने वाला हूं सीधा डगन बॉस के घर पर उस ज्यादा सिक्योरिटी लगा रखे और हमेना कुछ भी करके अपनी गाड़ी नहीं रुखनी है अदर्वाइस वो लोग हमारी गाड़ी ब्लास्ट कर सकते हैं और वेट सिक्योरिटी उसने यहीं से लगा रखे रुख जाओ ऐसी की तैसी भाई साब दिखी भी नहीं कितनी सारी की सारी हमने ब्लास्ट कर दिया है और अभी कुछ इसी ताइप का सीन हम लोग आगे भी करने वाले हैं बहुत ज्यादा गलत फाइट हो चुकी है मुझे मुझे अपनी गाड़ी में आग लग जाएगी मिलको पस आगी की गाड़ी ब्लास्ट करनी है इसकी जो फोज है सारी की सारी यहां पर मैंने ब्लास्ट कर दिया बट अभी अंधर और भी गाड़ी है पता नहीं मैं इसे अंधर कैसे लेकर जाने वाला हूं बट हां सब कुछ एक्दम अच्छे से ब्लास्ट कर देंगे खतरनाग लेट्स गो गाइस टाइम आ चुका है यहां पर पड़ा पट से अंदर जाने का भाई साप कितने बंदी अंदर बिठा रहें एक सीट रुकना ज़रा कि ऐसी की तैसी पूरा पूरा घरी डिस्ट्रॉइब कर दूगा बट नहीं नहीं घर नहीं डिस्ट्रॉइब करना घर पर मैं एक शौट भी फायर करने वाला हूं उसका अगल ब ओ तेरी अभी तो बहुत सारे बंदे बचे हैं यार रुक जाओ वो थोड़ा सोच समझ के इंसे लड़ना होगा यह भी गया पीछे भी थोड़े बहुत बंदे बचे हैं इसके ओपर भी करा फायर बाकि अब चलते हैं सीधा डगन बॉस के पास एक सेकिंड रुक जा इसके लेट्स को यह मैं आ चुक हूँ उसके ओफिस में ओफिस में तो वह नहीं होगा कि इसको मालूम है बात कि मैं सबसे पहले ओफिस में ही आने वाला हूँ बट क्या पता टेबल के नीचे वह चुपा हो सब कुछ भाई आज इसका फोर डालेंगा भाई इलको राजा बन के र यहां पर यह फ्लावर पोर्ट आ रहा है इसकी जासे मैं से मार नी पार ओ भाई रुक जाओ उनके पास शॉटगन है पर मेरे पास उससे भी भयंकर चीज है और वह यह स्टिकी बॉम जो कि वहां पर फेकना थोड़ा सा हार्ड होगा तो तीरी यहां बहुत बड़ी प्रॉ मुझे मारने के लिए वेट वेट लेट को वटापट से वाला गेट ओपन करता हूं यहां पर एक सिलेंडर पढ़ा यह भी मैंने ब्लास कर दिया इसको चकर आगया सिलेंडर ब्लास से जो कि में फायदा दे गया बाकी यहां पर भी एक रूम है मुझे यहां से चल लाओग अंदर एक बंदा इधर बैठा हुए एम करके दो बंदे बैठे में एक नहीं बाकी आंग लगाई थी घर में ओ तेरी पीछे से कुण फायर करा ओ लेस्टर ने मारा नाइस नाइस भाई ग्राउंड फ्लोर पे तो गदर वाली आंग लग चुके और जितने बंदे सारे के स वाली नीचे आना चाह रहा था सारे ग्राउंड फ्लोर वाली उपर चलेगे और भाग के नीचे आना चाह रहे हैं ओके तो अभी हमने काफी सारे लोग को मार दिया है यह एक रास्ते अंदर जाने का इसने आग भुजा दी भाई जो समय नहीं आ रहा था ओ यहां पर एक ब दर तो लग रहा है बट अभी करना क्या है हमें नीचे जाने होगा फिलाल यहां पर कोई भी नहीं है अपनी गन पूरी रिलोड करके रहता हूं लेस्टर बाहर के बंदों को देख रहा है मुझे यहां पर अंदर जाके डगगन बॉस को ढूंड नहीं होगा फिलाल यहां और बाइसाब अब्डे जादा बड़ी बेश्मेंट बना रहा है तीन-चार रूम है यहां पर इदर की पैड लोग है शायत से यह लोग ओ यह बना रहा है अपने घर की बेश्मेंट में पाईसाब आ लग ही शोक में चल रहा है फिलाल यहां पर तो मुझे कोई भी देखन को नहीं मिला इधर एक रूम है यह वाले रूम का मैं गेट खोल के देखता हूं यहां पर ओ तेरी भाई मैं कहूं यह कौन सा कीड़ा यहां पर बैठा हुआ है मकड़ी जैसा बहुत नहीं पता चला वह उसकी उंगलिया थी फिलाल भी मुझे यहां पर और कोई भी नज़ा भी पेष ठीट के पीछ चूपा हुँआ था वाव ठीक है इसको मैंने मार दिया li दाने लिकलिवाश रोम यह पड़ा रोम है कोई चोटा रोम निया है भाई यह सरेंडर क्यों कर रहा है एलो इते ओ तेरी भाई साथ इसले सरेंडर कर रहा है तेरी बैस की एक्टिंग करके दिखाएगा तो गाइस अभी फिलाल डगण बहुत हमारे हाथों लग चुका है और अभी इसके बाद भागने है कोई रास्ता नहीं है दो लाते ही और सिक्योरिटी आएगी तो बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉलम हो सकती है वे उटबे कैस हो गया हमाही ओल्राइट गाइस तो भी फिलाल लेस्टर भी नीचे आ चुका है और लेस्टर कह रहा था बस अपनी गाड़ी ठीकाने लगाने गया था क्योंकि अगर वो पुलि उस बंदे ने बोला है कि उसे यह जिंदा चाहिए वरना तो अभी तक मैं इसको मार देता फिलाल अभी लेस्टर पता नी किसी से कोल पर बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट बात कर रहा है डगण बॉस को लेकर पता नी शाहत से अब लेस्टर की सारी की सारी प्रोपरिट सब्सक्राइब कर दो और जो भी चैनल को सब्सक्राइब कर देना मुझे जरूर बताने कि आपको यह वाला एपिसोड कैसा लगा बाकि आज की वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई झाल प्रोपरिट झाल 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 हुड़ झाल